नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल Guru Charan में। आप सभी लोग जानते हैं कि भगवान शिव जी को सोमवार का दिन बहुत ही प्रिय होता है और सोमवार के दिन किया गया कोई भी उपाय का फल आपको बहुत बड़ा और जल्दी मिलता है। तो आज हम आपको pandit pradeep mishra ji द्वारा बताए गए सोमवार के कुछ नए और विशेष उपाय बताने वाले हैं। इन उपायों को करते हैं तो निश्चित ही आपको बहुत अच्छे फल की प्राप्ति हो सकती है। यह उपाय आपको यश दिलाएगा। कहने का मतलब है कि आपके जीवन में यह उपाय आपको उन्नति की ओर बढ़ा देगी। इस उपाय में आपको एक लोटा जल सोमवार के दिन भगवान शिव जी पर चढ़ाने के लिए लेकर जाना है। शिव जी पर वह एक लोटा जल चढ़ाना है। उस जल को शिव जी के ऊपर चढ़ाने के बाद जो जल जलाधारी से नीचे गिर रहा हो उसको थोड़ा सा अपने उसी लोटे के अंदर आपको झेल लेना है। उस जल को झेलने के बाद उस जल के अंदर आपको अपने सीधे हाथ की हथेली की तीन उंगलियां डालनी है, मतलब उज्जैन से स्पर्श करानी है। स्पर्श कराने के बाद उस शिव मंदिर में जहां पर भी त्रिशूल लगा हुआ हो, उस त्रिशूल से इन्हीं तीनों उंगलियों को जल में स्पर्श करके उस त्रिशूल से आपको लगाना है। त्रिशूल से इन तीनों उंगलियों को लगाने के बाद वापस से इन तीनों उंगलियों को लगाने के बाद वापस से इन तीनों उंगलियों को आपको उसी अपने जलपात्र के अंदर उसी जल में स्पर्श करा लेना है। यहां पर यह उपाय पूरा हो जाता है। इस उपाय को करने के लिए आप इस मंदिर में यह उपाय कर रहे हैं, उस मंदिर में त्रिशूल होना जरूरी है। दूसरा उपाय, इस उपाय को करने से आपके घर में माता लक्ष्मी की कृपा होगी, मतलब आपके घर में जो धन की समस्या चलती है वह दूर हो जाएगी। इस उपाय को करने के लिए आपको एक गोल बाती का घी का दीपक तैयार करना होगा। इस उपाय में जो घी आप उपयोग करेंगे वह शुद्ध देसी गाय का घी होना चाहिए। इस घी के दीपक को आपको आटे का बनाना है। उसमें गोल बाती रखकर शुद्ध देसी गाय का घी डालकर इसे आपको किसी भी बड़े वाले बेलपत्र के वृक्ष के नीचे सोमवार के दिन शाम के समय प्रदोष काल में जाकर जलाकर आना है। इस उपाय को करने से आपके घर में माता लक्ष्मी की कृपा हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको यह pradeep mishra ji के दिए गए इस उपाय को पूरी भक्ति के साथ करेंगे तो आपको इसका फल जरूर मिलेगा। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।